जो आपसे नफरत करता है वो करने लगेगा आपसे मोहब्बत, यानी कि इतनी मोहब्बत करने लगेगा कि आपके प्यार में दीवाना हो जाएगा। दोस्तों, हम आपको थोड़ी सी चुटकी और दो लौंग का ये उपाय बताने जा रहे हैं, जिससे आप अपनी बिछड़ी मोहब्बत पा सकते हैं, खोया प्यार पा सकते हैं। Chanakyaniti चाणक्य द्वारा रचित नीति ग्रंथ है, जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य उद्देश्य है मानव समाज को उसके हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना। चाणक्य जी अपनी एक नीति में कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति आपसे बेइंतहा मोहब्बत करता है, चाहे वह स्त्री हो चाहे वह पुरुष हो, तो दोस्तों दूसरे व्यक्ति के लिए वह मजाक बनकर रह जाता है, यानी कि उसके बारे में सोचने की बजाय वह इधर-उधर के काम काजों में व्यस्त हो जाता है। इसलिए जो प्यार करता हुआ व्यक्ति होता है उसको ऐसा महसूस होता है कि वह व्यक्ति मुझसे दूर जा रहा है। तो दोस्तों उसके लिए ये उपाय बहुत ही काम का होने वाला है। अगर आप किसी से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं या आप किसी से मोहब्बत करते हैं और वो आपसे दूर जाता जा रहा है, वो आपसे इतनी नफरत करने वाला है कि वह आपके बारे में सोचता न, तक नहीं, तो दोस्तों आप एक चुटकी हल्दी की लेकर और ये दो लौंग लेकर उपाय कर दें, आपकी मोहब्बत आपके पास खुद आ जाएगी और वह दिन रात आपके बारे में ही सोचने लग जाएगा। जैसे पहले प्यार करता था वैसे ही प्यार करने लग जाएगा। और दोस्तों ये उपाय काफ़ी कामों को भी सुधारता है, जैसे घर में लड़ाई झगड़े रहते हों, परिवार में अनबन रहती हो या पति पत्नी के बीच में झगड़े रहते हों या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के बीच में अनबन रहती हो, तो दोस्तों उसमें भी काफ़ी काम करने वाला है। सिर्फ एक बार आपको ये उपाय करना है और जीवन भर के लिए अपने बिगड़े रिश्तों को संवार लेना है। चाहे स्त्री हो चाहे पुरुष हो, कोई भी इस उपाय को बड़ी आसानी से कर सकता है। तो दोस्तों ये उपाय क्या है और इसे कैसे करना है, ये जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है और आपके लायक है तभी आप इस वीडियो को देखें, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। एंड दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके राधे राधे जय श्री कृष्णा जरूर लिख दें, ताकि भगवान आपकी हर मनोकामना पूर्ण करे। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो की ओर और देख लेते हैं किस तरीके से ये उपाय करना है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये उपाय किसी भी गलत मकसद के लिए उपयोग ना करें, नहीं तो आपको इसका भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। क्योंकि दोस्तों अगर आप इस उपाय को किसी गलत मकसद के लिए करते हैं तो हो सकता है कि आपका कुछ भारी नुकसान हो जाए आपको किसी कष्ट से गुजरना पड़ जाए, क्योंकि दोस्तों भगवान भी उसी का साथ देता है जो सही रास्ते पे चलता है। अगर आप किसी पे बेफजूल में ये उपाय कर देते हैं एंड दोस्तों उसके दिल को दुखाते हैं तो दोस्तों आपको काफ़ी नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये उपाय करना कैसे है आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले एक सादा कागज़ ले लें और उसमें थोड़ी सी एक चुटकी हल्दी की रख लें, या तो दोस्तों हल्दी रखें या फिर आप पीला सिंदूर भी रख सकते हैं। अगर आपको पीला सिंदूर मिल जाए तो उससे दोस्तों और ही अच्छा होता है ये उपाय। और दो फूल वाली लौंगें लेकर उस हल्दी में रख लें। दोनों चीज़ों को कागज़ पर रख कर हल्दी लौंगों में डाल दें, यानी कि लौंगें भी पीली हो जाएं। इस तरीके से आपको दोनों चीज़ों को कागज़ पर रख लेना है। और दोस्तों उसी कागज़ में आप अपना नाम लिख लें और जिस व्यक्ति को आप पाना चाहते हैं, जिससे आप प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, वो आपसे लड़ता झगड़ता रहता है, या आप पति पत्नी हैं, आपकी पत्नी लड़ती झगड़ती रहती है, तो जैसे भी आप करना चाहें उसका भी नाम इस पर लिख लें। और दोस्तों इसको लिखने के बाद में इस कागज़ की पुड़िया बना लें, यानी कि नाम भी उसी साइड लिखना है जिस तरफ आपने हल्दी और लौंगों को रखा है। उसके बाद में दोस्तों एक पुड़िया बनाकर और इसे पीले कपड़े में रखकर अपने घर में जहां आप पूजा करते हैं मंदिर स्थान पर रख दें और तीन दिन तक इसे घर में रखे रहने दें, उसी मंदिर स्थान में रखे रहने दें। उसके बाद दोस्तों चौथे दिन आप इसे जाकर कहीं बहते पानी या फिर दोस्तों अगर आपको बहता पानी नहीं मिल रहा हो तो कहीं चौराहे पर जाकर इसे मिट्टी में दबा दें और अगर बहता पानी आपको मिल जाए तो उसमें प्रवाहित कर दें और दोस्तों वहां से चले आएं। उसी दिन से दोस्तों उस व्यक्ति पर असर होना शुरू हो जाएगा, वह आपकी बात मानने लग जाएगा एंड दोस्तों आपकी तरफ खिंचा चला आएगा। अगर आपका प्यार होगा तो वो आपके लिए तड़पने लग जाएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्णा।